अलो फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पे आज का जो प्लान है 17 फीट बाई 50 फीट का है 17 फीट इस प्लान का चोड़ाई मिल जाएगा आपको और 50 फीट इस प्लान का लंबाई है यह जो प्लाट है यह जो है इस्ट फेसिंग का वन साइड उपनलाट है और यह जो प्लाट है हमारे klionint mister parveen Singh जी का है जो कि शीवान बिहार से बेलोंग करते हैं उनके लिए यह प्लान मैंने डिजाइन किया है जैसे कि आपने टाइडल्स में देखा ही होगा कि यह त्री भी एच का प्लान है और आप चाहें तो इसको यहाँ पर फ्रंट में गेस्ट्रूम है यह इसको अजिस्वाप भी यूज़ करते हैं जिस्वाप यह यूज़ डिजाइन किया गया है यहाँ पर अभी हम बाहर में ह और अभी घर के अंदर चलेंगे यहाँ पर आप देख रहे हैं यह तोड़ी से मैं जूम करता हूं यह जो लाइन्स देख रहे हैं यह वाली लाइन यह हमारी घर के बाहर की बाल्कनी की लाइन है और इधर से हमारी घर के अंदर जाने का में रास्ता में इंटरेंस जो में कुरें चाहिबान देख तो से सब्सक्राइब तो जांगे जो हOWN सब्सक्राइब जो यहां करोगी है यहlaş कर दोर है वो लग जाएगी यहां पर जो कि 6 फिट की उचाई पर रखेंगे इस दोर को तो इधर से हम अपने घर के अंदर जाएंगे और यहां पर जो आप देख पा रहे हैं वह बालकिनी को डिजाइन किया गया है ताकि हमारे घर का जो अलुक आएगा देखने में बहुत ही सुन बहुत अफिसी में भी अपने घर के अंदर जाएंगे उससे पहले हम देख लेता है यहां पर जो स्वाप डिजाइन किया गया है यहां पर सेटर मिल जाता है जैसे कि आंने पने यही देखा होगा जाएक है सेटर लगा है कि इता हैं यहाँ प्रक्रण करना श्रेख प्रौन भीसका अचरर प्रक्राइएरस का पंनाम चूरतरों कि द تو पर आप यहां पर डौर आजाएगा और यहां पर इक विंडो लगा देंगे तो इसको एज गेस्टूम भी यूज़ कर सकते हैं यहां पर एक और भी डौर मिल जाता है जो कि हमारे हॉल के अंदर जाने के लिए हमको इदर से मिल जाएगा हम यह दो को ओपन करके अपने हॉल में जा सक ख़ई है जो कि अप्र का निदर मतरा हुए गर बनाने में तो यहां पर यहां पर आप बात कर रहा था यह घर के अंदर जाने का जो फइस्ट यहां पर देख रहे हैं यहां पर देख रहे हैं यहां पर जा रही है पहला जो कदम होगा वह यहां पर रखेंगे यहां से हम उपर जो लिखा हुआ है यहां से ऊपर कि तरफफ चढ़ते आएंगे यहां पे यहां पे आते हैजdı जिब हम आजएंगे तो यहांक हमकर 7-5 फिट की और इसकी निचे निचेEND ढारा डोल पक्लेश हो जा cancelled यहां यहां से आने के बाद से यहां पर यहां पर की तरफ जाएंगे तो यह जो स्टेप्स होंगे यहां तक लगबग जाएंगी और इसके नीचे से हम अपने घर के अंदर जाएंगे यहां पर जाएंगे को से शते होगे तो काफी एक अच्छा यहां से बाहर से देखने पर आएंगे ने दो डिकेंगा तो और यहां पे हम बाइक की parking हो गए कर सकते हैं इसके नीचे से बहुत memory कर सकते हैं हम यहाँ पर साथ आपना टेंक बना सकते हैं तो इधर से हम चलेंगे अपने see yeah hall के अंदर और यहाँ पर का आपको मिलना काफी बड़ा हॉल है यहाँ पर किचेनट हॉल मिल जाएगा इसी के सामने से यहाँ के कामन ट्वाटरूम बातरूम इलगाता जैसे ओब देख पा रहेंगे कि यहाँ पर सोपी प्लीज की हैं और इधर से भी हम अपने शॉप के अंदर या गेस्ट्रोम जैसा भी आप यूश करना चाहें इसमें जा सकते हैं यह जो दरवा जा है ड्यफिट चोड़ा है पर डिजाइन किया गया है अब यहां पर अभी मैं बात कर रहा था कोवर्मन ट्वालेटन बातरून यहां पर दिया गया है तो जो कि हम अपने हॉल से इस कोवर्मन ट्वालेटन बातरून का इस्तमाल कर पाएंगे यह जो यहां पर आगे चलेंगे तो यहां पर यहां पर आगे चलेंगे तो यहां पर एक ओपर किचन डिजान किया हुआ है जैसे हैं तो यहां पर दायानिंग केबल को तो इस्तर दा करें तो यहां पर ऑन्यकुरिक घंन को कि यहां पे चाहें तो यहां पर चिबिस न होता है यहां पाइब कुछाएं तो आगे चलते हैं पैसे देख लेते हैं यहां पे टीन प्र यहां पर चोड़ाई है यहां पर 6 पाइच परद प्रीज करदें और इस दिवार पर यहां पर विंडू मिल जाएगा क्योंकि आगे यहां पर एक OTS है यहां पर एक shaft है जो कि हमारे छट में यहां पर खुला रहेगा और बाद में जब concreting करते हैं तो यहां पर खुला रखते हैं बाद में लोह किजाल से इसको cover कर देते हैं तो इससे इसके रोस्ति आती है और रोस्ति के वशेसे यहां पर window open करने से हमारे इस bedroom के उजाला रहता है चार फिक चोड़ा है यहां पे window जिए जो कि काफ़ी बढ़ा window है यहां पर बात करते है पैसे से आगर चलेंगे तो अपनी master bedroom में चले जाएंगे यहां पर आ जाते है master bedroom में तो यहां पर थीन फिट चोड़ा है यहां पर दरवाजया मिलेगा और यहां पर बेटरों का साइज है 17 पिट 17 12 पिट यह लंबाई चुह तो यहां से हैसे बाड़े और histor wins यह है काफी स्पिशे कमरा हें दोनों काफी सपीसे dark जा यहां पर भी चलेंगे है कंवाइं टोलेटरुम भी आफ जिआ डिया है है जिसे अटैच है यहां से से ही तो इस से उसका स्वाल कर पाएंगे 8 फीट इसका लंबाई है यहां पर यहां पर लग जाएगा और इस कमरी के लिए जो विंडो है वो यहां पर है विंडो जो की दिवार पर आएगा तो जो कि तीन फिट चोड़ा है तो इस साफ्ट के तरब से जो रोशनी आएगी वो इस मेंडो से हमाले इस मास्टर बेड्रूम के अंदर भी उजाला जो कि तीन फिट चोड़ा तीन फिट वाइड है तो तीन फिट एक इंच बाई चार फिट साथ इसका यहां पर ओडियस खुला रहेगा चक में और लोही किजाल से इसको कवर करेंगे तो चलिए भी इसमें बात करते हैं वह अलसाजस की तो जो इसमें दिवारे जो करेंगे तो मुझे हुवीज है कि आपको प्लान अच्छा लगा होगा एक लाइक करेंगे और आपको अच्छा लगा और सब्सक्राइब करें दूस्तों ऐसे यह वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जूड़े रहे हैं ठैक्स फर वाचिंग तस वीडियो